अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, आज हम बात करने जा रहे हैं जी Assessing biological model में biological model जो है इसके क्या Advantages हैं और क्या disadvantages हैं। ठीक है, इसके फ़ायदे क्या हैं, बेनिफिट्स क्या हैं और इसके नुकसान क्या हैं, इसके limitations क्या हैं। First of all advantages, biological model के बारे में कहा जाता है कि जब ये मॉडल आया था तो उसके बाद बहुत सारे लोग जो एक अरसे से एडमिट थे हॉस्पिटल्स में, ठीक है, वो क्या हुए थे, वो मतलब उन वो ठीक हो गए थे। ठीक है, इसमें इस मॉडल की हेल्प से उनको जब ट्रीटमेंट दिया गया तो वो ठीक हो गए जो एक अरसे से एडमिट थे इस बिहाफ पर कि उनके उनको जब वो डेमोनोलॉजिकल मॉडल के बिहाफ पर देखा जा रहा था कि कोई डेमन है, ये है, वो है, लेकिन जब biological model आया तो उनको बायोलॉजी को जब ट्रीट किया गया तो उन लोग वो लोग ठीक हो गए और हॉस्पिटल से चले गए। ठीक है, तो ये इसका एक बहुत बेनिफिट है जिसकी वजह से इसको बहुत रिस्पेक्ट भी दी जाती है इस मॉडल को। और इसके अलावा इसने क्या किया, बहुत सारी न्यू इन्फॉर्मेशंस प्रोवाइड की। ठीक है, बायोलॉजिकल ट्रीटमेंट्स जो है उन्होंने ऐसी बहुत सारी बीमारियों को इलाज दिया है जिनको बाकी बहुत सारी अप्रोचेस जो हैं वो नहीं दे सकी हैं। ठीक है, वो कोशिश करती रही हैं लेकिन नहीं दे सकी हैं, लेकिन biological model ने उनको ट्रीट कर लिया। ठीक है, और इसके अलावा इसका बिलीव किया जाता है, इसके जो लोग हैं वो ये बिलीव करते हैं कि कोई ऐसा ह्यूमन बिहेवियर नहीं है जिसको biological model एक्सप्लेन ना कर सके। ठीक है, सारे human behaviours, all human behaviours can be explained in biological terms and treated with biological methods. Her behaviour जो है उसको हम बायोलॉजिकल टर्म्स में एक्सप्लेन कर सकते हैं और उसको उसी बिहाफ पर हम ट्रीट भी कर सकते हैं। <clears throat> ठीक हो गया। उसके बाद हमारे पास आते हैं जी disadvantages. अब साथ ही साथ वो कह रहे हैं कि कुछ ना कुछ this model also has its shortcomings, कुछ ना कुछ इसके नुकसानात भी हैं, disadvantages भी हैं। This view can limit understanding of abnormal functioning. अच्छा जी, इसने क्या किया, एक तो ये कि इसने अंडरस्टैंडिंग जो है एबनॉर्मल फंक्शनिंग को हमारी जो समझने की आ, कह लें कि एक अर्ज था, एक जो हमारी कैपेसिटी थी उसको ख़त्म कर दिया। क्योंकि क्या हुआ है, लोग डायरेक्टली कोई भी इशू होता है तो उसको biological model के अकॉर्डिंग देख कर और उसको ट्रीट कर देते हैं, वो एबनॉर्मल फंक्शनिंग की तरफ ही नहीं है कि हो सकता है ये प्रॉब्लम साइकोलॉजिकल हो, वो साइकोलॉजी की तरफ जाते ही नहीं है, वो डायरेक्ट उसको क्या करते हैं, बायोलॉजी में लेकर जाकर ट्रीट कर देते हैं। ठीक है, <clears throat> वो कह रहे हैं कि हमारी जो मेंटल लाइफ है, मेंटल प्रोसेसेस हैं, वो बायोलॉजिकल और नॉन बायोलॉजिकल फैक्टर्स दोनों के दरमियान आ रही होती हैं। ठीक है, उन दोनों की वजह से हो रही होती हैं। लेकिन जब से biological model आया है, नॉन बायोलॉजिकल फैक्टर्स को बिल्कुल इग्नोर कर दिया गया है और सिर्फ बायोलॉजिकल फैक्टर्स पर फोकस किया जाता है और इसी बिहाफ पर उसको ट्रीट कर दिया जाता है। लेकिन ये इंपॉर्टेंट है कि हमें ना नॉन बायोलॉजिकल फैक्टर्स का भी पता चले कि उस इंसान की लाइफ में कोई इवेंट ऐसे हो रहे हैं तो उन इवेंट्स को रोके, ठीक है, ना कि सिर्फ उसको जस्ट जो वो मेडिसिन से ट्रीट कर दिया जाए। फॉर एग्जांपल अगर किसी को डिप्रेशन हो रहा है और उस डिप्रेशन की वजह कोई इर्द गिर्द का माहौल है, तो अगर हम उसको मेडिसिन दे के बायोलॉजी की वजह से मेडिसिन दें और उसको ट्रीट कर दें, ठीक है, <clears throat> तो वो ट्रीटमेंट तो उसका हो जाएगा, लेकिन जब तक अगर हम वो फैक्टर नहीं ख़त्म करेंगे जिसकी वजह से उसको वो डिप्रेशन हो रहा है, तो वो थो, थोड़े अरसे बाद फिर उसको हो जाएगा, फिर उसको हो जाएगा। मतलब क्या है कि नॉन बायोलॉजिकल फैक्टर्स को भी जानना बहुत ज़रूरी है, लेकिन इस बात को इग्नोर कर दिया इस मॉडल ने, ठीक है, कि ये इसकी क्या है, डिसएडवांटेज है। दूसरा ये है कि इस जो biological model जो हम ड्रग्स देते हैं उनके कुछ ना कुछ साइड इफ़ेक्ट्स भी होते हैं, ठीक है, जो कि अनडिज़ायरेबल होते हैं, जो हमें चाहिए नहीं होते हैं, ठीक है। जिस तरह मेडिसिन के साइड इफ़ेक्ट हो जाते हैं, इसी तरह फॉर एग्जांपल वो कह रहे हैं कि एंटी साइकोटिक ड्रग्स है जो साइकोसिस के लिए दिया जाता है, तो उसके बाद अक्सर इस तरह से साइड इफ़ेक्ट होता है कि सीवियर शेकिंग वगैरह हो जाती है, एक्स्ट्रा इंसान कांपना शुरू कर देता है, एक्स्ट्रा अजीब गरीब मूवमेंट्स आने लग जाते हैं उसकी बॉडी में। तो ये सब क्या हो रहे होते हैं, साइको एंटी साइकोटिक ड्रग्स के साइड इफ़ेक्ट्स हो रहे होते हैं, ठीक हो गया। एक्सट्रीम रेस्टलेसनेस फील कर रहे होते हैं। कई बार इस तरह होता है डिप्रेशन, वो जो आप देखते हो तो फिर डिप्रेशन वाली जो मेडिसिन होती हैं एंटी डिप्रेसेंट, वो क्या करती हैं, जाके एक्टिविटी को इंक्रीज़ करती हैं, और अगर वो ओवर इंक्रीज़ कर दें तो जाके एक्स्ट्रा मसला हो जाता है, ठीक है। और फॉर एग्जांपल जिस तरह शीज़ोफ्रेनिया है, उसके लिए भी एंटी एंटी साइकोटिक ड्रग्स दिए जाते हैं, तो इससे क्या होगा कि वो डिक्रीज़ कर देंगे लेवल ऑफ शीज़ोफ्रेनिया को, और अगर वो ज़्यादा डिक्रीज़ कर देंगे लेवल ऑफ शीज़ोफ्रेनिया को तो इसके आगे जाके हो जाती है पार्किंसंस डिजीज़, ठीक है। अब एक बीमारी को उन्होंने ख़त्म किया और उसने दूसरी बीमारी को कॉज कर दिया, तो इस तरह से ये क्या है, साइड इफ़ेक्ट्स हैं एंटी साइको मतलब डिफरेंट ड्रग्स के हो सकते हैं, ठीक है। इस तरह कुछ लोगों को अगर वो क्या करते हैं, साइकोलॉजिकल डिसऑर्डर्स हों तो वो दे रहे होते हैं उनको बायोलॉजिकल ड्रग्स दे रहे होते हैं, तो कभी कभार ज़्यादा अगर दें तो वो लोग जो हैं वो कंफ्यूज हो जाते हैं, उनका रियलिटी कॉन्टैक्ट ख़त्म होता जाता है। फॉर एग्जांपल अगर एनजाइटी है किसी को तो वो उसकी ब्रेन फंक्शनिंग को लो करने के लिए ड्रग्स देंगे, तो वो अक्सर इतनी लो हो जाती है कि वो बिल्कुल दुनिया से बेजार हो जाते हैं, अनइंटरेस्टेड हो जाते हैं, वो बहुत ही एक्सट्रीमली लो हो जाती है उनकी ब्रेन की एक्टिविटी, ठीक है। तो ये कुछ साइड इफ़ेक्ट्स हो जाते हैं हमें बायोलॉजिकल ड्रग्स से, और ये हमारी एबनॉर्मल फंक्शनिंग को समझने की जो कैपेसिटी है उसको ख़त्म कर रहा है, लेकिन साथ ही साथ इसके एडवांटेजेस भी बहुत ज़्यादा हैं। सो ये थे हमारे पास advantages and disadvantages of biological model.